नमस्कार मित्रों, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। देखिएगा WBC का वर्गीकरण, ठीक है, WBC का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन की बात कर रहे हैं। WBC का अलग अलग प्रकार है, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे हम लोग यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में WBC आपको पता है कि दो प्रकार की होती है, एक होती है कणिकामय और एक होती है कौन सी, अकणिकामय। बताया था ना मैंने आप लोगों को, कौन से वीडियो में बताया था आप लोगों को, जब मैंने आपको रुधिर का संगठन पढ़ाया था उसमें बताया था। तो जब बात कर रहा हूं WBC के वर्गीकरण की, ये कणिकामय तथा अकणिकामय दोनों होती है, है ना। तो ये किस आधार पे, कोशिका द्रव्य के आधार पे। ये किसके आधार पे है कि कोशिका द्रव्य के आधार पे, इनमें कैसा कोशिका द्रव्य है उसके आधार पे है। तो अगर मैं यहाँ पे इसका आधार लिखूंगा तो यहाँ पे पहले मैंने एक तीर का निशान लगाया, मतलब लाइन खींची, और यहाँ पे लिख दूंगा, क्या लिखूंगा, कोशिका द्रव्य के, कोशिका द्रव्य के आधार पर, क्या आ जाएगा, कोशिका द्रव्य के आधार पर। कोशिका द्रव्य के आधार पर मैं क्या करता हूं, इसको दो पार्ट में विभेदित कर देता हूं। एक पार्ट इसका आपके पास में आ जाएगा, वो हो जाएगा कौन सा, कणिकामय, और दूसरा हो जाएगा आपके पास में कौन सा, अकणिकामय। तो यहां पे लिख दें क्या हम लोग, कणिकामय WBC, ठीक है। और एक इधर क्या आ जाएगा आपके पास में, अकणिकामय। नाम से क्या सिद्ध हो रहा है, नाम से सिद्ध हो रहा है आपके पास में कि इसके कोशिका द्रव्य में क्या रहेगा, कण, कण नुमा कोशिका द्रव्य रहेगा, मतलब ग्रेन्युल्स मिलेगा, मतलब कणीय कोशिका द्रव्य रहेगा इसके अंदर। तो यहां पे हम लोग ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, कणीय, कणिकामय कोशिका द्रव्य, ठीक है, क्या लिखेंगे, कणिकामय कोशिका द्रव्य। और इसके अंदर हम लोग क्या लिखेंगे, अकणिकामय, क्या लिख देंगे, अकणिकामय कोशिका द्रव्य। समझ गए मेरी बात को? तो ये आपके पास में दो आ जाएंगे, कणिकामय कोशिका द्रव्य और अकणिकामय कोशिका द्रव्य रहेगा। अब जो कणिकामय आपको नजर आ रहा है वो आपके पास में स्वयं तीन में डिवाइड होगा। कितने में डिवाइड होगा, तीन में। अभिरंजक के आधार पे, भाई कौन से तौर पे कोशिकाएं किस कौन से अभिरंजक में रहती है, अभिरंजक के आधार पे हम लोग क्या करते हैं, इसको डिवाइड कर रहे हैं। तो यहां पे देखिएगा, ये आपके पास में कितनी आ जाएगी, तीन प्रकार से आ जाएगी। कितने प्रकार से आ जाएगी, तीन प्रकार से आ जाएगी। तो यहां पे ऊपर हम लोग यहां पे लिखेंगे अभिरंजक के आधार पे। अभी बता रहे हैं आपको अभिरंजक किस कैसा बता रहा हूं, अभिरंजक के आधार पर, अभिरंजक के आधार पर ये तीन प्रकार की है। कितने प्रकार की है रे? तीन प्रकार की है। क्या नाम है पहले वाले का? एक का नाम होगा आपके पास में क्या? एसिडोफिलस। क्या होगा? एसिडोफिलस। नाम से पता लग रहा है कि यह अम्ल में क्या होगी? अभिरंजित हुई हुई होगी। एक होगा बेसी, बेसिडोफिलस, बेसियो, बेसोफिलस, मतलब वह क्षार में अभिरंजित हुई हुई होगी। और एक होगा न्यूट्रोफिलस, यानी मतलब कि वो एसिड और बेस दोनों से अभिरंजित हुई हुई होगी। इसलिए तो यहां पे एक का नाम हम सबसे पहले क्या लिख रहे हैं बेटा? एसिडोफिलस। एसिडोफिलस का वैसे नाम होता है आपके पास में कौन सा? इओसिनोफिल। क्या होता है? इओसिनोफिल। दूसरा होता है आपके पास में बेसोफिलस। क्या होता है? बेसोफिलस। बेसोफिलस का अन्य नाम के तौर पे अगर मैं बात करूं तो हो जाएगा आपके पास में बेसोफिल। क्या बोलते हैं इसको? बेसोफिल की संज्ञा देते हैं। तीसरा होता है आपके पास में न्यूट्रोफिलस। क्या होता है? न्यूट्रोफिलस। और न्यूट्रोफिलस के लिए हम क्या संज्ञा देते हैं इसके अंदर आपके पास में? न्यूट्रोफिल। क्या हो जाएगा? न्यूट्रोफिल। ठीक है, एसिडोफिलस, बेसोफिलस और न्यूट्रोफिलस, ये तीन आ जाएंगे। अर्थात ये किससे अभिरंजित है? यहां पे लिखना होगा आपको, ये अभिरंजित है आपके पास में किससे? अम्ल से। तो यहां पे लिखेंगे आप लोग क्या? अम्ल से अभिरंजित। ठीक है, ये आपके पास में क्या आ जाएगा? क्षार से अभिरंजित। ये क्या आ जाएगा आपके पास में? ये आपके पास में आ जाएगा अम्ल व क्षार दोनों से अभिरंजित। क्या आ जाएगा? दोनों से, दोनों से अभिरंजित हो जाएगा। तो ये चीजें होती है इसके अंदर WBC के अंदर। समझे? इस आधार पे अपन इसको कणिकामय को कितने पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं? कणिकामय को तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। अंडरस्टैंड? कौन कौन सा? इओसिनोफिल, बेसोफिल एंड न्यूट्रोफिल। अभी इनका विभेदीकरण करके भी अध्ययन करेंगे, घबराने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है यहाँ पे। अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं, जो नेक्स्ट अपने पास में आ रहा है वो बात कर रहे हैं अपन लोग, वो है कणिकामय। कणिकामय को हम लोग कितने में डिवाइड करते हैं? दो पार्ट के अंदर डिवाइड करते हैं। दो भाग होते हैं इसके, यानी दो प्रकार की होती है कणिकामय, अकणिकामय सॉरी, ठीक है। और अकणिकामय जो दो प्रकार की होती है उनके नाम क्या क्या है? एक का नाम आपके पास में आ जाएगा क्या? मोनोसाइट। और एक का नाम आपके पास में क्या आ जाएगा? लिम्फोसाइट, जिसको सामान्य हिंदी में लसिकाणु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लसिकाणु, लिम्फोसाइट। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? लसिकाणु।
क्या बोलेंगे? लसिकाणु। यह दो प्रकार की रहेगी आपके पास में, एक रहेगी बी लसिकाणु, क्या आ जाएगी बेटा, एक तो बी लसिकाणु और एक आ जाएगी आपके पास में क्या, टी लसिकाणु। क्या आ जाएगा? टी लसिकाणु। बी लसिकाणु और टी लसिकाणु, ये दो आपके पास में इसके अंदर आ जाएगी। तो इस प्रकार से क्या है आपके पास में WBC का पूर्ण रूप से मैंने वर्गीकरण बताया है, किसके आधार पे, एक तो कोशिका द्रव्य के आधार पे और उसके बाद में कोशिका द्रव्य के बाद में अभिरंजक के आधार पे उसको और डिवाइड करके भी समझा दिया है पूर्ण रूप से, ठीक है ना। तो वो आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इसके अंदर, ठीक है। अब हमारे पास में जो रहेगा वो ये है कि हम इन पांचों कोशिकाओं को अंतर के तौर पे एक सारणी बना करके पढ़ें कि इनमें क्या क्या रहता है, कितना प्रतिशत कौन सी रहती है, कैसा किसी का साइज रहता है, केंद्रक का आकार कैसा रहता है, इनका साइटोप्लाज्म कैसा रहता है, इनकी प्रवृत्ति कैसी रहती है, इनका कार्य कैसा रहता है, इनका चित्र कैसा होता है, ये सब बातें मैं यहाँ पे करना चाह रहा हूँ। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, एक नए पृष्ठ पे एक टेबल बनाते हैं और उस टेबल के अंदर हम लोग सब चीजें दर्ज करेंगे इसकी, ठीक है। और टेबल में अपने पास में सबसे पहले अपन लोग डिस्कस करेंगे किसके बारे में, कि कौन से कौन सा लक्षण ले रहे हैं हम, लक्षण कौन सा है उसके आधार पे। फिर एक आ जाएगा अपने पास में किसके लिए, न्यूट्रोफिल, ठीक है। एक आ जाएगा अपने पास में किसके लिए, बेसोफिल, एक आ जाएगा किसके लिए, इओसिनोफिल, एक आ जाएगा किसके लिए, मोनोसाइट, और एक आ जाएगा किसके लिए, लिम्फोसाइट। अब यहाँ पे एक ऊपर लाइन खींच दें यहाँ पे, ताकि अपने पास में एक सही से मेंटेन हो जाए, और यहाँ पे भी एक लाइन आ जाएगी और, तो ये अपने पास में आ गया। ये सारणीबद्ध तरीके से मैं इसके अंदर बातचीत करना चाह रहा हूं आपके पास में। तो यहाँ सबसे पहले हम लोग ऊपर की तरफ जो चीजें लिखना चाह रहे हैं वो लिखते हैं सबसे पहले। इधर तो क्या रहेगा, लक्षण रहेगा, किस आधार पे बता रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में क्या आ जाएगा, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिख रहे हैं जो आ रहा है वो देखिएगा न्यूट्रोफिल। क्या लिख रहा हूं मैं यहाँ पे, न्यूट्रोफिल के बारे में लिख रहा हूं। तो ये हो गया आपका इसमें न्यूट्रोफिल। न्यूट्रोफिल न्यूट्रोफिल के बाद में मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, बेसोफिल, फिर इओसिनोफिल आ जाएगा, ठीक है। तो यहां लिख देता हूं बेसोफिल, फिर यहां लिख देता हूं इओसिनोफिल, फिर आ जाएगा आपके पास में क्या, मोनोसाइट, और फिर आपके पास में क्या आ जाएगा, लिम्फोसाइट। ये पांचों प्रकार की मैंने आपके पास में यहाँ पे कोशिकाओं के नाम दर्ज कर दिए हैं। अब यहाँ पे हम लोग क्या करना चाह रहे हैं, अब हम लोग लिखना चाह रहे हैं कि कैसे रहेगा। तो सबसे पहला हमारे पास में लक्षण जिसके आधार पर बात कर रहे हैं वो प्रतिशत, कि कौन कितना कितना रहता है यहाँ पे। तो ये जो है आपके पास में सबसे पहले आ रहा है, जिसका नाम आपके पास में न्यूट्रोफिल है, ये 62% रहता है। मतलब सबसे ज्यादा मात्रा के अंदर जो WBC होती है वो कौन होती है आपके पास में, न्यूट्रोफिल होती है। कौन होती है आपके पास में, न्यूट्रोफिल। बेसोफिल रहता है वो 0.5 से 2% रहता है। कितना रहता है आपके पास में, 0.5 से 2%।
इओसिनोफिल आपके पास में दो से चार प्रतिशत रहता है, ठीक है, कितना रहता है? दो से चार प्रतिशत। ये जो है मोनोसाइट वो पांच पॉइंट तीन के करीब प्रतिशत में रहता है और लिम्फोसाइट रहता है तीस प्रतिशत। तो अगर टोटल WBC की बात करें तो टोटल WBC में सबसे ज्यादा कौन सी सेल्स होती है? न्यूट्रोफिल होती है। और उसके बाद में कौन सी होती है? lymphocytes होती है। कौन सी होती है? लिम्फोसाइट होती है। तो ये मैंने आपको जो बताया है वो आपको किसके ऊपर बताया है? प्रतिशत के ऊपर। अब मैं यहाँ पे आपको आमाप के आधार पर भी बता देता हूं कि इनमें आमाप कितना रहता है इनका, वो भी हमको बात करना जरूरी है। आमाप की अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, तो आमाप के संदर्भ में अपने पास में कितना रह सकता है उसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास में आ रहा है न्यूट्रोफिल। न्यूट्रोफिल का आमाप रहता है दस से बारह माइक्रोन मीटर, बेसोफिल का आठ से दस माइक्रोन मीटर। मतलब क्या कह रहा हूं मैं, ये आमाप बता रहा हूं कौन कितना बड़ा है और कौन कितना छोटा है यहाँ पे, उसके बारे में मैं यहाँ पे बातचीत कर रहा हूं आपके पास में। इओसिनोफिल का रहता है दस से पंद्रह माइक्रोन मीटर। फिर मोनोसाइट, जिसका भी मैंने थोड़ी देर पहले भी बताया था आपका, वैसे तो आठ से बारह बताया था, लेकिन लगभग बारह से पंद्रह माइक्रोन मीटर तक हो सकता है इसका साइज, ठीक है। उसके बाद में कौन रहा आपके पास में? लिम्फोसाइट, इसका रहता है अपने पास में आठ से बारह माइक्रोन मीटर तक का साइज। यानी कि ये आमाप के बारे में मैंने आपको इन पांचों प्रकार की WBC में अंतर बताया है, ये आपको दिमाग में रखना होगा। अब मैं यहाँ पे केंद्रक की बात बता देता हूं, केंद्रक कैसा रहेगा इनके अंदर। केंद्रक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट रहता है बेटा, क्योंकि अपन ने स्टार्टिंग में बात किया था कि केंद्रक जो है यहाँ पे वो सबका क्या होता है, भिन्न भिन्न होता है। केंद्रक की आकार जो होती है वो सबकी क्या रहती है आपके पास में, भिन्न भिन्न रहती है। तो ये रहता है बहुपाली युक्त। कैसा होता है? बहुपालीय, यानी मल्टी लोब। इसमें बहुत सारी पाली मिलेगी केंद्रक में, कोशिका माने केंद्रक के अंदर, ध्यान रखना। ये होता है एस आकार का, कैसा होता है? एस आकार। ये होता है द्विपाली युक्त, कैसा होता है? द्विपाली युक्त। इसमें होता है आपका सब वृक्क, वृक्क मतलब किडनी के आकार का, ठीक है ना। और इसमें होता है आपका इसमें कैसा होता है? केंद्रक गोल, मतलब पांचों कोशिकाओं में केंद्रक की आकृति होती है वो क्या होती है? अलग अलग होती है। इसी वजह से ही तो इसको पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट की संज्ञा दी थी मैंने, अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने बात किया था इसके बारे में, याद आ रहा है ना आप लोगों को? वही चीज ध्यान रखिएगा, है ना। ये केंद्रक की आकृति क्या है सबकी अलग अलग है। केंद्रक के बाद में अगले पॉइंट पे मैं बढ़ता हूं तो कौन सा है? कोशिका द्रव्य के बारे में बातचीत करनी होगी। किसके बारे में? कोशिका द्रव्य। तो आपको पता है कोशिका द्रव्य से तात्पर्य क्या है कि कौन सा आपके पास में न्यूट्रल रहेगा, कौन सा एसिडिक रहेगा और कौन सा बेसिक प्रवृत्ति का आ सकता है। तो यहां पे अगर मैं बात करता हूं पुनः यहां पे इसमें, तो आपके पास में यहां पे नाम क्या आ रहा है? न्यूट्रोफिल। तो यहां पे कैसा रहेगा आपके पास में कोशिका द्रव्य? न्यूट्रल रहेगा रे। कैसा रहेगा? न्यूट्रल, जिसको आप लिख सकते हो न्यूट्रोफिलस। क्या लिख सकते हो आप लोग यहां पे इसको? न्यूट्रोफिलस।
फिर ये कैसा रहेगा आपके पास में? बेसोफिलस। क्या रहेगा? बेसोफिलस रहेगा। फिर ये क्या रहेगा इओसिनोफिल में आपके पास में? एसिडोफिलस। क्या रहेगा? एसिडो, अम्लीय प्रवृत्ति का एसिडोफिलस लिख सकते हैं इसका कोशिका द्रव्य को। फिर कौन सा है? मोनोसाइट। मोनोसाइट आपके पास में रहता है कौन सा? बेसोफिलिक, यानी कि बेसोफिल रहेगा। ठीक है, मतलब बेसोफिलस। दैट मीन्स क्या हो गया आपके पास में? इसका जो कोशिका द्रव्य है वो न्यूट्रल बेसिक मीडियम में रहेगा। और ये भी आपके पास में कैसा रहेगा? आपके पास में बेसोफिलस रहेगा। कैसा रहेगा? बेसोफिलस रहेगा। तो ये आपके पास में क्या आ गए? कोशिका द्रव्य के आधार पर भी मैंने आपको इन पांचों में विवरण बता दिया है। अगला बिंदु जिसके ऊपर मैं बातचीत करना जा रहा हूं वो है कणिका। कणिकाओं के आधार पे, कणिकाएं यानी ग्रेन्युअल्स। आप जानते हैं कि आगे वाली तीन क्या होती है? कणिकामय होती है। क्या होती है? कणिकामय। तो यहां पे हम लिख सकते हैं क्या बोलो, क्या लिख दें हम लोग? कणिकामय। यहां पे भी क्या लिख दें हम लोग? ये भी कैसी होती है? कणिकामय। ये भी कैसी होती है आपके पास में? कणिकामय। और यहां पे क्या आ जाएगी? अकणिकामय, मतलब कण क्या रहेंगे? कोशिका द्रव्य में अनुपस्थित रहेंगे। ये भी कौन सी है? अकणिकामय। तो ये हमने इन पांचों के लिए लिख दिया है। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कणिकामय का भी मैंने आपको बता दिया, ग्रेन्युल्स पांच हेडिंग में बता दिया, प्रतिशत, आमाप, केंद्रक, कोशिका द्रव्य और कणिकाएं। अब बता देते हैं आपको जीवन काल। कौन सा बताते हैं अब आपको? जीवन काल। कहा था आपको कुछ घंटों से लेके कुछ महीनों से तक लेकर के आगे ये कितना हो सकता है आपके पास में, आगे ये काफी और मतलब सालों तक भी हो सकता है, लेकिन किसका कितना रहेगा आपके पास में? यहाँ पे आएगा 10 से 12 घंटे, इसका होगा 8 से 12 घंटे। मतलब देखिए कम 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 टाइम के लिए ही होती है ये, फिर बन जाती है, फिर चली जाती है, फिर बन जाती है, फिर हो जाती है, फिर ही हो जाएगा आपका इसमें 14 घंटे के लिए हो जाएगा। ये होता है 10 से 20 घंटे के लिए रहता है और ये कुछ महीनों से साल तक रह सकता है, कुछ महीनों से सालों तक रह सकता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि आपको पता है लिम्फोसाइट का कार्य क्या होता है। लिम्फोसाइट का कार्य होता है आपके पास में एंटीबॉडी को बनाना, और एंटीबॉडी आपको पता है प्रतिरक्षा तंत्र को बनाते हैं, तो ये काफी टाइम तक सर्वाइव कर सकते हैं, रहते भी हैं। समझ रहे हो? जो बचपन में टीका लगता है उससे जो हमारे शरीर में प्रतिरक्षा बनती है यानी एंटीबॉडी बनता है, वो जीवन पर्यंत तक रहते हैं। तो ऐसी चीजों को आपको दिमाग में रखना होगा। यहाँ पे जीवन काल के बारे में मैंने आपको बता दिया है यहाँ पे। अब हमारे पास में इसके अंदर जो रहता है कि इसका निर्माण कहाँ कहाँ होता है, तो निर्माण के लिए भी बातचीत कर लेते हैं कि निर्माण कहाँ हो रहा है, मतलब बन कहाँ रही है, कौन सी कोशिका है। देखिए निर्माण स्थल मैंने आपको तीन बताए थे अभी जब मैंने जनरल बात किया था, आपको बता देता हूं वापस। देखो निर्माण निर्माण स्थल अपन ने तीन बात की थी, लाल अस्थि मज्जा, लसिका पर्व और प्लीहा के बारे में। अब इनमें से कौन सी कोशिका जो है वो कौन सी जगह पे निर्मित होती है उसके बारे में हम लोग वहां पे लिख रहे हैं, ठीक है। तो सारणी में देखिए आप लोग, न्यूट्रोफिल होता है वो लाल अस्थि मज्जा में निर्मित होता है। किसमें होता है बेटा? लाल अस्थि मज्जा, रेड बोन मैरो के अंदर। ये भी आपके पास में बेसोफिल भी कहां पे बनता है? लाल अस्थि मज्जा के अंदर निर्मित होता है। फॉर्मेशन कहां हो रहा है वो बता रहा हूं। इओसिनोफिल भी कहां होता है? लाल अस्थि मज्जा के अंदर है, ठीक है। लेकिन अब आपके पास में कौन आ रही है? मोनोसाइट आ रही है। मोनोसाइट का डेवलपमेंट कहां होगा आपके पास में? प्लीहा, ठीक है, यानी स्प्लीन एवं लसिका पर्व में होगा, लिम्फ नोड के अंदर होता है, ठीक है। अभी जानकारी दी थी थोड़ी देर पहले इसके बारे में आप लोगों को, समझ रहे हैं मेरी बात को। लिम्फोसाइट का अपने आप में एक अलग अलग चीज है, इसका जो निर्माण होता है वो थाइमस, किसमें हो रहा है आपका इसमें? थाइमस। थाइमस एक ग्रंथि होती है जो छाती की हड्डी के नीचे की तरफ मिलती है और बच्चों के अंदर ये बड़ी होती है और वृद्ध अवस्था के अंदर उम्र के साथ साथ में क्या होती है, छोटी होती जाती है। जब हम यौवन अवस्था में एंटर करते हैं उस समय ये डिजनरेट होना स्टार्ट होती है, मतलब खत्म होना शुरू होती है। थाइमस ग्रंथि एक प्रकार का लसिकांग भी है, ठीक है। थाइमस एवं इसके अंदर आ जाएगा आपके पास में क्या, लसिका पर्व। क्या आ जाएगा? लसिका पर्व। तो ये आपके पास में क्या था, इसका निर्माण था, मतलब कहां कहां किस किस का निर्माण होता है उसके बारे में मैंने आपको यहाँ पे जानकारी दी है। फिलहाल इस सारणी में मैंने सात पॉइंट बताए हैं आप लोगों को। सात पॉइंट के अलावा दो पॉइंट और है, इनका कार्य और इनका एक चित्र। तो उसके लिए हमको एक नया प्रश्न लेना पड़ेगा वहां पे, जिसके बारे में हम इसके बारे में बात करेंगे, है ना। तो देखिए नए प्रश्न पे भी फटाफट से हम लोग जो अब चाहते हैं सारणी बनाना वो फटाफट से ड्रॉ करेंगे हम लोग, ताकि हमारा समय बिल्कुल भी खराब ना हो। यहाँ पे ये एक आ गया अपने पास में, ये दो आ गया अपने पास में, तीन, चार और पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो ये अपने पास में था। ऊपर भी अपन लोग एक लाइन खींच दें अगर इस तरीके से, और फिर यहाँ पे भी अपन एक लाइन खींच देते हैं, ठीक है। अच्छा, इसको थोड़ा सा सही करते हैं, थोड़ा सा अच्छी तरीके से, ताकि सिस्टमेटिक तरीके का काम रहे अपने पास में। तो ये आपके पास में आ जाएगा और यहाँ पे भी आपके पास में एक लाइन को हम लोग यहाँ पे खींच देंगे। आपको पता है कि हम लोग किसके बारे में बातचीत कर रहे हैं, आप जानते हैं क्या क्या नाम लिखना है हमको ऊपर, आप सब जानते हैं इसके बारे में। तो हम लोग वो नाम लिख देते हैं यहाँ पे जो आप लोग नहीं जानते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ पे, न्यूट्रोफिल। कौन लिख रहे हैं, क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ पे, न्यूट्रोफिल के बारे में लिख रहे हैं यहाँ पे। तो इसको हम यहाँ पे दे देंगे न्यूट्रोफिल। ऑलराइट, न्यूट्रोफिल के बाद में क्या आ जाएगा आपके पास में, बेसोफिल आ जाएगा। बेसोफिल के बाद में क्या आ जाएगा आपके पास में, इओसिनोफिल, है ना, क्या आ जाएगा? इओसिनोफिल। यही चीज है ना अपने पास में। इओसिनोफिल के बाद में क्या आ जाएगा? मोनोसाइट, और मोनोसाइट के बाद में क्या आ जाएगा? लिम्फोसाइट। क्या आ जाएगा? लिम्फोसाइट। ये पांचों कोशिकाओं के बारे में ही बात कर रहे थे हम लोग, कार्य के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। अगला पॉइंट हमारे पास में क्या था? कार्य, कि कार्य क्या रहेगा इसके अंदर। तो सबसे पहले हमारे पास में इन सब पंक्तियों में सबसे पहले उठ करके कौन आ रहा है? न्यूट्रोफिल आ रहा है। न्यूट्रोफिल का क्या कार्य रहेगा? न्यूट्रोफिल का कार्य होता है फेगोसाइटोसिस। क्या होता है? भक्षण का कार्य, भक्षण, बक्षी या भक्षणकारी कोशिका है ये, ठीक है। भक्षणकारी मतलब फेगोसाइटोसिस, मतलब हो गया आपके पास में यहाँ पे कि कोई भी बाहर से किसी भी प्रकार का प्रतिजन आएगा तो उसको ठोकने का काम करने का काम है फेगोसाइटोसिस, मतलब उसको भक्षण कर जाना है। दूसरा काम है बेसोफिल। बेसोफिल कुछ स्रावित करता है, यह यहां पे क्या लिखेंगे हम लोग? हिपेरिन व, क्या लिखेंगे? हिपेरिन व हिस्टामिन, हिपेरिन व हिस्टामिन का स्रावण करता है, ठीक है। क्या करता है? स्रावण करता है, समझ रहे हैं। अब ये हिपेरिन और हिस्टामिन जो आपको दे रखा है, इसमें हिपेरिन जो होता है आपके पास में, सबसे मेन चीज बता रहा हूं आपको यहाँ पे, जो हिपेरिन है, क्या है हिपेरिन? ये प्रतिस्कंदन कारक है, मतलब रुधिर में, रुधिर का शरीर में थक्का जमने से रोकता है, रुधिर का शरीर में थक्का जमने से रोकता है, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका, इसको क्या बोलते हैं? प्रतिस्कंदन कारक, ठीक है, मतलब एंटी क्लॉटिंग एजेंट है, मतलब क्लॉट जमने से क्या करेगा? रोकने का कार्य करता है, तभी तो आपकी धमनियों वमनियों में क्लॉट नहीं जमता है, समझ रहे हैं। इओसिनोफिल की बात कर लेते हैं। इओसिनोफिल एंटी एलर्जिक फैक्टर यानी एंटी एलर्जिक की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है? एंटी एलर्जिक, प्रति एलर्जिक, एंटी एलर्जिक की तरह कार्य कर रहा है। वह घाव भरने में भी इसका रोल होता है, किसमें? घाव भरने में, तो ये भी इसके अंदर आ जाएगा। मोनोसाइट, अगेन मोनोसाइट और न्यूट्रोफिल का कार्य सेम ही है, ये भी बख्शी है, ये भी बख्शी है, तो इसका भी कार्य क्या रह जाएगा आपका इसमें? फेगोसाइटोसिस, समझ गए। और लिम्फोसाइट जो सदाबहार है हमारे पास में, इसका काम होता है एंटीबॉडी को बनाना यानी एंटीबॉडी का निर्माण करना। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? एंटीबॉडी का निर्माण करना। क्या होता है? एंटीबॉडी का निर्माण करना, ये लिम्फोसाइट का कार्य होता है। तो ये मैंने आपको सबके कार्य बता दिए यहाँ पे, है ना। कार्य आप लोग याद रखिएगा, कार्य के आधार पर मिलान करो में भी सवाल कई बार पूछ लिया जाता है। अब हमको पांचों का चित्र देखना है, और चित्र में सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि आप उसमें केंद्रक की स्थिति को स्पष्ट कीजिए। केंद्रक कैसा है, बहुपाली युक्त है, द्विपाली युक्त है, गोल है, किडनी आकार का है, एस आकार का है, वो सब आपको वहां पे क्लियर करना पड़ेगा। तो केंद्रक को बनाने मतलब डायग्राम को बनाने के लिए हम लोग यहाँ पे पहले छोटा छोटा पांच गोला बना देते हैं, ठीक है। दो आ गया, तीन आ गया, चार आ गया और क्या आ गया, पांच आ गया। अब जो कणिकामय हैं उनमें कण बताने पड़ेंगे, कोशिका द्रव होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे मान लीजिए ये क्या बता दिया हम लोगों ने, कण है, छोटे छोटे से क्या बता दिए, कण बता दिए, कणिकामय है ना, इसलिए ये भी कणिकामय है तो इसमें भी ग्रेन्युल्स बताने पड़ेंगे, ये भी कणिकामय है तो इसमें भी कण बताने पड़ेंगे। लेकिन अब आपको पता है कि इसका जो केंद्रक होता है वो बहुपाली युक्त होता है। देखिए क्या लिखा हुआ है, बहुपाली है, ठीक है, मतलब केंद्रक में बहुत सारी क्या रहेगी आपके पास में, पाली रहती है। तो इसको चित्र को बनाने का तरीका देखिए, इसीलिए मैं हाथ से बनाता हूं ताकि क्या हो, आप लोग भी मेरे समक्ष क्या हो, सही से चित्र को बनाना सीख जाएं, ठीक है। तो ये आपके पास में क्या है, बहुपाली, ये पाली आ गई एक नंबर, देखो ये रही पाली आपको दिख रही है ना, यहाँ पे ये वाली पाली आ गई आपके पास में दो नंबर। तो इसमें बहुत सारी पाली है, ये पूरा समस्त एक केंद्रक है बेटा ये, ठीक है, ये पूरा आपके पास में केंद्रक है। आप सोचेंगे इतना बड़ा केंद्रक है, बिल्कुल है, ये आपके पास में क्या है, केंद्रक है जो बहुपाली युक्त होता है, ठीक है। क्या होता है ये, बहुपालीय युक्त होता है, समझे मेरी बात को। इसी प्रकार इसके अंदर बेसोफिल के अंदर जो रहता है वो एस आकार का रहता है। तो सामान्य रूप से मैं एस आकार बना देता हूँ और उसको थोड़ा सा मोटा कर देता हूँ, तो ये कैसा रहता है आपके पास में, एस आकार का रहेगा। कैसा रहेगा, एस आकार का, ठीक है। और इसमें कैसा रहता है आपके पास में एस आकार, इओसिनोफिल में किस प्रकार रहेगा आपके पास में, द्वि द्विपाली युक्त रहता है, मतलब दो लोब होते हैं केंद्रक के अंदर यहाँ पे आपके पास में। तो दो लोब के बारे में हम लोग यहाँ पे बता देते हैं कि एक लोब ये रहा आपके पास में और एक लोब आपके पास में यहाँ पे ये रहा, ये चीज आपके पास में। ये क्या आपका पास मोनोसाइट, इसमें जो केंद्रक रहता है आपके पास में वो किडनी के आकार का रहता है, यानी वृक्क शेप का रहेगा। तो हमको यहाँ पे इसको किडनी के आकार का दर्शाना होगा। ये किडनी के आकार का क्या हो जाएगा, इसके अंदर केंद्रक रहेगा, तो इसको इस प्रकार से हम लोग दर्शा देंगे। समझे मेरी बात को, ये बात आप समझिएगा यहाँ पे। अब जो हमारे पास में अंतिम चरण पे रहता है वो क्या है आपके पास में, गोल रहेगा रे, क्या रहेगा, गोल रहेगा। समझे मेरी बात को, यहाँ क्या रहेगा आपके पास में, गोल आएगा ये। तो ये आपके पास में केंद्रक कैसा हो जाएगा, गोले वाला हो जाएगा। तो ये पांचों प्रकार के आपके पास में केंद्रक की आकृति बताइए। जहां पे कणिकामय है उसके अंदर हम कणिकाएं और बना देते हैं, क्योंकि इनका जो साइटोप्लाज्म रहता है वो पूरा कैसा रहता है आपके पास में, कणिकामय ही रहेगा, ठीक है। तो ये अपन ने क्या कर दिया, कण बना दिए थोड़े से और बाहर की तरफ, अंदर की तरफ, सॉरी अंदर की तरफ, बाहर की तरफ थोड़ा ना बनेगा कोई, है ना। इसका आकार कैसा था आपके पास में, एस आकार का केंद्रक था। तो आपको जब भी चित्र बनाने होंगे इसमें केंद्रक की स्थिति को ध्यान रखना होगा, साथ ही साथ में कणों की स्थिति को भी आपको बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो ये आपके पास में क्या था, समस्त आपके पास में WBCs के डायग्राम थे जो मैंने आपको बना करके दिखाए हैं। ये कौन सी आपके पास में? बहुपाली युक्त, ये एस आकार, ये द्विपाली युक्त किडनी का आकार और ये कैसा गोल। तो यहाँ पे हमारे पास में जो मेन चीज है वो क्या रहता है हमारे पास में? केंद्रक की स्थिति। केंद्रक की स्थिति अगर आपने चित्र में बनाई है तो आपके नंबर पूरे मिलेंगे। यदि आपने केंद्रक की स्थिति सही नहीं बनाई है तो आपको अंक नहीं मिलेंगे इसके अंदर, ये बात ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ में आपको कणिकामय और अकणिकामय को भी विभेदित करना बहुत अनिवार्य है। अगर आप ये नहीं करेंगे तो फिर आपके पास में इसके मार्क्स कटने के चांसेस रहेंगे। ऑलराइट, तो स्टूडेंट्स यहां तक मैंने आपको पढ़ा दिया है किसके बारे में, पूरा अच्छे से WBC के बारे में बातचीत कर लिया है। WBC के बारे में कंप्लीट तौर पे हम लोग समझ लिए हैं WBC क्या रहेगा, WBC के सारे फंक्शंस सब संरचनात्मक और सब मतलब विभेदित करके समस्त कोशिकाओं के बारे में स्टडी कर लिया है। अगले वीडियो में मैं आपके पास में लेकर के आऊंगा प्लेटिलेट्स के बारे में और साथ ही साथ में रुधिर के कार्य के बारे में भी हम लोग बातचीत करेंगे कि प्लेटिलेट्स क्या है और ब्लड के फंक्शंस क्या रहेंगे। कॉमनली हम सभी फंक्शंस के बारे में भी डिस्कस करेंगे, समझे ना। तो इस वीडियो को यहीं तक ही रखते हैं, आप लोग पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिएगा इसका, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा टेबल को और सब कलरफुल पेन्स को यूज लेकर के बनाइए, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छा जोलॉजी है ये आपके पास में, ठीक है। So thank you very much.
Subscribe करें हमारा Apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes edutech, subscribe now.